तो दूसरी में बात करने वाले श्री रेणुका शुगर्स के बारे में, जहाँ पे आज भी हमें एक हेल्थी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। मार्केट मार्केट में करेक्शन था तो डेफिनेटली आपको स्टॉक्स के अंदर भी करेक्शन देखने को मिलेगा ही। अभी जो स्टॉक्स मार्केट के ऑपोजिट चलते हैं तो वो उनकी जो तेज़ी है वो ज़्यादा सस्ते नहीं हो पाएगी। अगर मार्केट ज़्यादा गिर गया तो उन स्टॉक्स में बड़ा फॉ देखने को मिलेगा तो इससे अच्छा ऐसे स्टॉक्स को पकड़ा जो मार्केट के साथ साथ यहाँ पर चल रहा है। अगर कोई स्टॉक ऊपर भागी रहे, मार्केट नीचे वो ऊपर भाग रहा है तो वो सिर्फ़ आपके इंट्राडे मूव के लिए वो ऑपरेटर का मुँह है। ठीक है, वहाँ पे आपको क्या करना है? एक ही दिन में काम खत्म कर लेना है। प्रॉफिट आया निकलो एसेट हुआ निकलो, ज़्यादा होल्डिंग आपको वहाँ पे नहीं बनानी है, लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें रेणुका शुगर की तो दो दिन से मार्केट में करेक्शन है तो यहाँ पर भी कनेक्शन मिल रहा है। ब्रेकआउट का लेवल से यहाँ पर क्या था? पचास का था तो अगर ये स्टॉक आपको अभी कहाँ पे बावन दशमलव सात शून्य पे है, ठीक है। थोड़ा सा और कनेक्शन हो जाए तो अगर छः सात प्रतिशत का करेक्शन ऑलरेडी यहाँ पर हो चुका है फ्रॉम the top level उससे भी ज़्यादा हो चुका है। साठ के लेवल से बावन पे आ चुका है, आठ रुपये गिर चुका है। ये स्टॉक ठीक है तो दो रुपये अगर मान के चले तो यहाँ पर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की गिरावट है। ठीक है तो रफली माने तो दस माइनस पंद्रह परसेंट का correction Shree Renuka sugars from the top level आ चुका है तो ये बाइक की अपॉर्चुनिटी आपके लिए बाइक यूनिटी क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जब बाइंग आई थी, वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे थे और सेलिंग टाइम पे वॉल्यूम इतने कुछ स्ट्रांग नहीं है। ठीक है मतलब सेल यहाँ पर क्या इतने स्ट्रांग नहीं है? ठीक है, वो स्टॉक को नहीं गिरा पा रहे हैं और यहाँ पर ज़्यादातर कौन अभी एक्टिव है? वो वायरस है तो हम यहाँ पर क्या करें? तो मैंने आपको क्लियर कट बताया भी था कि अगर आपको खरीदना है रेणुका शुगर को तो वेट करो, टॉप पर खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अराउंड पाँच हज़ार अट्ठावन आपको वहाँ नहीं खरीदना है, आपको पचास का लेवल ज़रूर मिलेगा। पचास का लेवल मिलता है वहाँ पर बैंकरों कुछ क्वालिटीज फिर वेट करो, पचास के ऊपर सस्टेन करता है या नहीं करता। चौदह का ऐसा लगा लो अगर अड़तालीस के आसपास आ गया वहाँ से निकल जाओ क्योंकि ये ट्रेड फिर फेल हो जाएगा। ये एक चेक आउट में तब्दील हो जाएगा। वेरी स्टॉक पचास के नीचे ब्रेक डाउन देता है तो वापस इसमें एंट्री कब लेंगे? अगर वापस स्टॉक पचास के ऊपर क्लेम कर लेता है, वापस सेफ्टी के ऊपर चढ़ता है, वापस एंट्री ले लेंगे। ठीक है, लेकिन ये कुछ लेवल से जो आपको फॉलो करना है, अगर आप मान लो कि यहाँ पर 50 के नीचे स्टॉक में ब्रेकडाउन दे दिया, अभी ये गिरते गिरते 4030 तक आ गया तो क्या करोगे? ठीक है, कोई भी गारंटी नहीं है, ये गिर भी सकता है तो इसीलिए इसको फॉलो करो। चार हज़ार आठ सौ सैंतालीस जो भी आपको ठीक लगे वो ऐसे लगाओ, ठीक है, वहाँ तक आता है निकल जाओ, वापस सेफ्टी के ऊपर निकलता है वापस से बात कर लो। वॉल्यूम्स को चेक करो, वॉल्यूम से कंफर्मेशन लो, कंफर्मेशन मिलती है। सेटअप हमारे सामने है, कुछ भी ज़्यादा करने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक फ्लिप लेवल को फॉलो करना है, वो है पचास का। पचास के ऊपर स्ट्रेंथ है, पचास के नीचे वीकनेस है, पचास अराउंड बाइक होगी, चार हज़ार सैंतालीस अपना रहेगा फर्स्ट छः शून्य सात शून्य तीन आठ शून्य शून्य पॉइंट्स, ज़्यादा कुछ भी हमें यहाँ पर नहीं करना है। तो दूसरे इस वीडियो को फिर हम यही करते। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर लेना।